तो हम देखते हैं कि अब अगर जो न्यूज़ है उसमें जो मेन चीज़ हम हर वक्त देखते रहते हैं, हमारे कानों में आती रहती है, सुनते रहते हैं, टीवी पे भी देखते हैं, रेडियो पे भी देखते हैं, अब तो ट्विटर पे, फेसबुक पे, अख़बारों में हर जगह पढ़ते हैं, वो है ब्रेकिंग न्यूज़। तो ब्रेकिंग न्यूज़ की जो मेन चीज़ जो हमने लिखनी है या जो मेन पॉइंट होता है या जो मेन फॉर्मेट होता है ब्रेकिंग न्यूज़ का, वो ये होता है कि आपको हेडलाइन देनी है, जो क्रक्स है इन्फॉर्मेशन का वो फ़ौरन बताना है और एक सेंसेशनल तरीके से बताना है। थोड़ा काफ़ी हद तक सेंसेशन जो है इसमें होना चाहिए क्योंकि वो आपकी अटेंशन उसने ग्रैब करनी है। तो आपने ब्रेकिंग न्यूज़ जब आप लिखेंगे तो आपने मेन पॉइंट्स फ़ौरन बताने हैं, ज़रा से ड्रामेटिक तरीके से बताना है, सेंसेशन होनी चाहिए और फिर आप उसको बता सकते हैं। तो पहली ब्रेकिंग न्यूज़ हम देते हैं कि जी किडनैपिंग हो गई है। सो हम कहते हैं कि जी three year old kidnapped in Karachi, ये मेन खबर हो गई। एक और चीज़ हम इसमें डालेंगे क्योंकि वो एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। This is the twelfth kidnapping in four days, यानी कि ये एक सीरीज़ है जो चलती चली जा रही है और ऑब्वियसली जो लोग, जो पेरेंट्स हैं, माँ बाप हैं, उनको इसके बारे में परेशानी भी होगी। ऑब्वियसली बहुत बुरी भी खबर है कि एक तीन साल का बच्चा जो है वो किडनैप हो गया कराची से, और ये कि ये बारहवीं किडनैपिंग है तो ये हम सब के लिए परेशान परेशानी की बात है और ये ब्रेकिंग न्यूज़ डेफिनेटली बनती है कि ये you know it is big news, it's information, it's factual, it's happened, it's the main headline. एक और हम अगर अच्छी खबर देखें, अगर हम लिखें कि जी some good news as breaking news, तो हम ये कहते हैं कि जी एशिया कप Pakistan ने जीता, जीता नहीं है मगर एग्ज़ाम्पल के लिए लेते हैं कि Pakistan does it again, the cricket team brings home the Asia Cup.
तो ये हमारी ब्रेकिंग न्यूज़ हो गई। मेन बात लोगों को पता चल गई कि जी एशिया कप लेकर आया है, बट ऑब्वियसली एक ड्रामेटिक तरीके से हमने बताया, ये नहीं कह दिया कि जी क्रिकेट टीम जीत के एशिया कप ले आई। That makes it breaking news because कोई चीज़ जिस चीज़ से भी अटेंशन आप ग्रैब कर सकें अपनी ऑडियंस की, वो ब्रेकिंग न्यूज़ में इम्पॉर्टेंट होती है। अब अगर हम बात करें कि जी ख़बर कैसे बतानी है, न्यूज़ कैसे लिखनी है, वो हम कैसे लिखते हैं, तो उसका भी हम आपको एग्जांपल बताते हैं कि हम बेसिकली लिखेंगे ख़बर के जो जर्मन एम्बेसडर है वो थर गया विज़िट के लिए और वहाँ पर उसको बहुत अच्छा लगा। तो हम कहते हैं कि जी थर twenty fifth October two thousand and eighteen और the German ambassador visited the Thar Desert today. During his visit, he met the local government officials and the many ethnicities living there. He was fascinated by the people and greatly admired their resilience in the face of the many challenges the desert threw at them. He promised to support the water issues of the people.
तो ये शुरुआत है ऑब्वियसली आप जब आगे लिखेंगे तो और भी जो फैक्ट्स हैं उसके बारे में बताएंगे कि किस तरह की सपोर्ट उसने दी है, किस फॉर्म में दी है, क्या उसके एक्सपीरियंसेस थे लोगों के साथ, क्या चीज़ें थी, किन किन लोगों से मिला, किस वक्त मिला। तो सारी जो फैक्ट्स और इन्फॉर्मेशन है आप एक न्यूज़ में उसको देते हैं और इसको बहुत लंबा नहीं लिखते हैं, बहुत छोटा भी नहीं लिखते, बस इनफ कि पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो फैक्चुअली उसमें डल सके and in an interesting manner, क्योंकि पढ़ना चाहिए, लोगों को मज़ा आए सुनने में, लोगों लोग इंटरेस्टेड हों उसको सुनने के लिए या पढ़ने के लिए। तो क्रिएटिविटी जो है इधर भी थोड़ी बहुत राइटिंग में चाहिए होती है। I hope this has been helpful और आप लिखेंगे और इसको एक करियर बनाएंगे। Thank you so much.